कि हैलो दोस्तों स्वागत है आपके चैनल पर दोस्तों आज हम बात करेंगे कर्टिस बारत 44 कंट्रोलर के कम्मिनिकेशन वाइरिंग के बारे कौन सा वाइर कहां पर लगे और क्यूं लगेगा थोड़ा वीडियो लंबा हुआ लेकिन पूरा देखेगा स्कीप मत करेगा स्की चलिए दोस्तों वीडियो को सुरू करते हैं तो टाइम भार भार खराब नहीं करने के लिए लिक के रखी है उसके बाद मैं आपको बताने में कोई पढ़एगा और थोड़ा जल्दी होगा तो द्यान से देखें कंट्रोलर में इस तरह का आपका आपका जो कम्मिनिकेशन यह च्वाद करने के लिए तो आपको सिर्फ यह वाला करें तर ना है इन दोनों की जरूत आपको नहीं पढ़ेगे इसका काम सब्सक्राइब कि आपको कहीं जरोट नहीं पड़ेगे और इसका काम पड़ेगा और इसका काम प्रोट करने के लिए अब वह भी सबस्थल नंबर जितना नमबर यह पी नबर नहीं तो पीन नंबर है इसको बोलते हैं कंट्रोलर का नॉच लगबग नॉच यह रहता है और आपको फेस कर रहा है तो यह राइट साइट का सबसे जो पार्ट रहेगा वह एक रहेगा दोस्तों इस तरह का जो भी रहता है उसको मोलेक्स कनेक्टर बोलते हैं आपको बताता हूं कि कितने भी करेक्षां कितने भी हों उस्समें एक जो रहेगा आपको इसकोएर कर रहेगा ध्यान से देखेंगे यह एक्पर सब्सक्राइब दॉर्छ जबत पांपर मेंपशते म Почему नेंधे चेयर में अभी नवस्वाहान है रहे कि नंबर eatे random दियुक्ते ओध उपर यहां सबस्क्राइब हुँ सब्सक्राइब तो सबस्क्राइब यहां अबर दूसरा सी पहले हैं अब आते हैं कौन से पीन नंबर का क्या का में किसमें क्या क्या लगाना है हम लोग इस पर आते हैं दोस्तों बतातों सबसे पहला एक नंबर जो है आपको के साइब की स्विच से इसे पूट आएगा सबी चीजों के एक बात बताते हैं इसमें जो भी एक छोटा सा चीज में यहां पर डियाग्राम बना देता हूं मान लेते हैं यह आपको कम्मूनिकेशन कनेक्शन है कोई जो भी है मान लेते ही समझ दिजें कि 24 है ठीक है तो जो एक नंबर है यह आपको क इस इंपूट है लेकिन जितने भी इंपूट इसमें रहेंगे पोजिटिव से रहेंगे समझ गए आप लोग क्या करते हैं मान लिया जा यह बैटरी है ध्याल दिजेगा मान लिया जा यह बैटरी है थोड़ा से बता देता हूं इतना डीप का कनेक्शन अलग अगले वीड आ कि आपको क्यूमक करके दीखाऊंगो जांगे ऐसे होता हूं तो अज़िया यह इना करते है सिसे में डाएटरी डिक्टर्विंगे यह रहते हैं यह और प्लस जो है आप कौण्टेक्टर से होके उसमें जाएक हम आप के बात नहीं करते हैं यह होगा की स्वीच है समझ गए के ऐसाएं है यह की स्वीच से होके जाएगा लेकिन बाकी सारा जो भी इंपुट यह डिक लिखाएं जो भी इंपुट है वह पोजेटिव से होके ही जाएगा मतलब की स्विच के आउट्पुट से यहां गया दूसरा आपको बता रहा हूं कि यह साइगा बहुत सारा आपको इंपुट आएगा पैटल स्विच आएगा मर्दिन से रिवर्स आएगा फॉल टू फॉल तो आउट्पुट है वो की जब भी कंट्रोलर आउट करेगा तो माइनस करेगा तो हमको दूसरी साइट से लेना है वो प्लस लेना मैं समझा तुम आपको बैसे नहीं समझेंगा दोस्तों यह जो इंटर लॉक इंपुट का मतलब होता है कि आपका गाड़ी को तो की स्विच दिये तो चालू हो गया जल्रेकर इंटरलाउट देने से अलाग से सैफ्टी हो जाता है कि स्विच के बाद से ऊठके सारे निंपुट आएंगे बिर को यह फ्रेंट भी सब्सक्रम करेंगे मोड करने का मोड सेलेक्शनिक्यस आप समझेगा यह यह बाट सब्सक्राइब और टू ऐसे समझेगा ऐसे करके बनाता है यहां पर बताता हूं मैं यहां पर यह चालू है यह बंद दोनों सब्सक्राइब दोनों चालू का मतलब आपको प्लस से सप्लाइस में देना यह मोड फूर हो गया तो इस कंट्रोलर में चार मोड आप उपरेशन यूज कर सकते हैं चार मोड सेलेक्शन आप दे सकते हैं इसमें आपको देना है सपोज मानि आप सेलेक्ट कर लेघे हैं तो गारी अपरेटर पंद्र किलमेटर का स्विट से चला सकता है ठीक है यदि ऑपरेटर ने मोड 2 सेलेट करके रखाया उसमें तो ऑपरेटर आपको दो किलुमेटर से ज्यादा का स्पीड नहीं जागे चाहिए एक सेलेटर पर कितना भी प्रेस करते हैं सब्सक्राइब करते हैं जो सेलेक्शन का जो प्रोगाम करते हैं आपको सेलेक्शन का जो प्रोग्राम को सेट करना पड़ेए कितना स्पीड चलाना है में कितना सब्सक्राइब चलाना वैसे सब्सक्राइब करते रहता है उसको फोल्ट बोलते हैं तो बल्ग करते रहते हैं लेकिन इसमें लगाने के मतलब यह है कि आपको दिखाया कि अलग रखोंट का इस तरह से यह फोल्ट आप इसको लोड दे सकते तो अभी आउट्पूट है अभी आउट्पूट है देखे अब इन्पूट में बोला था पोजिटिव आउट्पूट में जब जब सब्सक्राइब धैसे आउट्पूट में मैनेख़े लगाना पूंग मैंैट्पूट आफिके मट कर दिखायग ऐच माले कि एक लगा आप दूसरा वाई लिटिकर क्या लगाना पड़ेगा समझे इसे ने बोलाई गिए क्योंकि इसका आओट्पुट माइनस है तो आप को यहां पर बी प्लस लगाना पड़ेगा समझे इसके आओट्पूट माइनस रहेगा इन्पूट इसको प्लस चाहिए इसको चाहिए प्लस लगिन यह देगा माइनस अब समझेगा आगे बढ़ते हैं फोल्ट आउट्पूट में एक एक लिडियदी लगा लेना उसको पलस से लेना दुसरा लेग में एक लेडि प्लस जाएगा और एक कंट्रोलर मैनस उसको और अभीव इंपूट नहीं याधि आप वाकि में लगा रहे हैं याधि याधि फेकर में लगा रहे हैं लाओ पर चलाना पड़ता है और पहले वीडियो बना याधि आपने देखा हो आरे बटन में डाल दोंगा हुआ है अब देखेंगेर तो बाकि मैं सिर्फ एक साथ नंबर में लगेगा अब देखिए यह आपको ट्रपोट इस देल अधर उसको एधर से जाएगा आपको इमेर्जेंसी रिवर्स समझ लें एक इमेर्जेंसी रिवर्स यह जो इनपुट है तो इस तो बहुत तेजी से गाड़े पीछे की वर आएगी उसको करते लिए जो आप देखते हैं हैं या भी यह बीओ पीटी इस तरह की गाड़ियों के घंडल में ऐट के पास एक लाग रंका या बीले रंका या उझले रंका स्विच येक रहता जो उसको दमाय विद बहुत तेजी से गाड़े पीछे आती, यह इसी connection के वज़ ही साथ, यह साथ नॉमबर connection में उसका connection दे法। दो स्विच को ठीक है दो नहीं दो टो फॉट है कि में लगता और दो स्विच और दोस्री साट से आपको लिमिट स्विच में दो बाहर रहता है ना इसाई समझ गई अइसाई स्विच से आप आप समझ रहे होंगे दिने जाने उत्रोभ से बतातों पैटल स्विच यादि एक सलेटर पोर्ट का पैटल सुविच खराग हूं नहीं होगा अपका गाड़ी नहीं चलेगा पूरबड़ सब्सक्राइब आते हैं क्या है यह थोड़ा सा अलग चीज है जनरली सभी जगा यूज नहीं होता है लेकिन आप चाहें यूज कर सकते हैं समझा देता हूं इसका काम क्या है क्या रिटन इंपुट यदि आपने दे दिया इन्पुट का मतलब बता रहा हूं पोजिटिव से आएगा की स्विश से आएगा क्या रेटन इंपूट आपने दे दिया और कंड्रोलर में आपको प्रोग्राम को ओन करना पड़ेगा उसको करना पड़ेगा कि यह दो नहीं है इसको करने के जरूद के अपने प्रोग्राम करने के जरूद लेकिन आपने उसका प्रोग्राम में आउन कर रखा तो इसका काम क्या बदाता हूं जैसे हम करें तो टाइमर रहता है इसकेंड तो आपको वुसमें क्या हो सकेंड का इसकेंड को और रखेंगे उसके बार जब आप एक सब्सक्राइब कर देंगे तो उसके लिए होता है उनक देखते होंगे ओला और यहां से सिर्फ यह है कि एक्सेटर को आफ करना चाहते हैं, क्या किसी कंडिशन के लिए, तो उसके लिए अब आते हैं सबसे मुख्य चीज फोरवर्ड रिवर्स देखें दस नमबर 11 नमबर दोनों फोरवर्ड रिवर्स का है अब समझें फोरवर्ड रिवर्स में भी आपको के स्विच से होके एक वायर जाएगा मलब के कॉंबिनेशन स्विच में फोरवर्ड अरिवर्स आएगा 11 नमबर में ऐसे रहेगा समझें आइसे रहेगा प्रवर्ड रिवर्ड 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 रिवर्स दोनों जाएगा.